Hello everyone, welcome to today's class. दोस्तों आज की इस क्लास में Comparing quantities में हम बात करेंगे Percentage के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Comparing quantities में हम लोग Percentage के बारे में क्यों पढ़ते हैं। हम लोग Percentage को इस चैप्टर में Comparing quantities में क्यों पढ़ते हैं। तो Percentage भी क्या होता है, एक कंपेयर, किसी भी क्वांटिटी को कंपेयर करने का एक तरीका होता है। Percentage से भी हम लोग क्या करते हैं कि दो Quantities को कंपेयर करते हैं। कैसे करते हैं, तो जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लिख दिया हूँ। जैसे मान लीजिए कि दो लड़कियां हैं, एक का नाम अनिता है और एक का नाम रीता है। अनिता को अनिता को पेपर हुआ है, उस पेपर में वो 400 में 320 मार्क्स लाई है और वहीं पे जो रीता है वह टोटल 360 में 300 नंबर लाई है। अब दोनों लोग बोल रहे हैं कि मेरा नंबर अधिक है और ये बोल रही है कि मेरा नंबर अधिक है। अनिता बोल रही है कि मेरा 320 है और रीता रीता क्या बोल रही है कि 300 है, तो तुमसे मेरा ज़्यादा नंबर है, तो मेरा मेरा रिपोर्ट अच्छा है। वहीं पर रीता बोल रही है कि मेरा 360 में थ्री थ्री हंड्रेड है और तुम्हारा 400 में 320 है, मेरा रिपोर्ट अच्छा है। दोनों लोग अपने अपने रिपोर्ट को अच्छा बना बता रही हैं। तो इन दोनों का जो कॉमन फ्रेंड है मानसी, उन मानसी से ये लोग दोनों पूछ रही हैं कि अच्छा तुम ही बताओ कि मैं हम दोनों में से किसका रिपोर्ट अच्छा है। तो इस, इसकी जो इन दोनों की जो कॉमन फ्रेंड है मानसी, वो मानसी ने क्या किया कि इन दोनों का Percentage निकाल दिया। और जब मानसी ने Percentage निकाला तो दिखा देखा कि अनिता का जो Percentage आ रहा था वह 80% आ रहा था। कितना परसेंट आ रहा था? 80% आ रहा था। और वहीं पे रीता का रिपोर्ट जो आ रहा था, इसका जो Percentage आ रहा था वह eighty three point eighty three point three percent आ रहा था। तो मानसी देखी कि रीता का Percentage अच्छा है तो वो बोली कि रीता का रिपोर्ट क्या है, अच्छा है। तो मानसी ने यहाँ पे कौन से मेथड का यूज किया, Percentage वाले मेथड का यूज किया। Percentage निकालकर इन दोनों में कंपेयर कर दी कि किसका रिपोर्ट अच्छा है। तो आप समझ गए होंगे कि Percentage का हम लोग Comparing quantities में क्यों पढ़ते हैं। Percentage भी एक तरीका होता है किसी दो क्वांटिटी को कंपेयर करने का। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Percentage का मतलब क्या होता है, what is the meaning of percentage. चलिए बात कर लेते हैं Percentage का मीनिंग। Percentage मतलब क्या होता है, परसेंट मीन्स पर हंड्रेड। Percentage का मतलब क्या होता है, Percentage का मतलब होता है पर हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड का अगर मैं कोई आप नंबर है आप उसका हंड्रेड इक्वल पार्ट्स कर दिए, हंड्रेड इक्वल पार्ट्स कर दिए, अब उस हंड्रेड में से आप कितने पार्ट्स की बात कर रहे हैं उसी को हम लोग Percentage बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप हंड्रेड का, मान लीजिए एक आप हंड्रेड पार्ट्स कर दिए, अब उस हंड्रेड पार्ट्स में से अब अगर आप फाइव पार्ट्स की बात कर रहे हैं तो इसी को हम लोग बोलेंगे फाइव परसेंट। Percentage को हम लोग सिंबल इस वाले सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका हंड्रेड्स, इसका मतलब होता है हंड्रेड्स। तो अगर मैं सौ, आप सौ इक्वल पार्ट्स कर दिए, सौ इक्वल पार्ट्स कर दिए और उसमें से अगर मैं आप फाइव पार्ट्स को ले रहे हैं तो उसी, उसी को हम लोग बोलेंगे फाइव परसेंट। अब फाइव परसेंट को हम लोग फाइव परसेंट की जगह पर हम लोग हंड्रेड्स भी बोल सकते हैं। इसको हम लोग बोल सकते हैं फाइव हंड्रेड्स, इसको हम लोग फाइव हंड्रेड्स भी बोल सकते हैं।
इसका मतलब क्या हुआ, फाइव परसेंट का मतलब क्या हुआ, तो सौ हिस्से में से आप पांचवें पांच हिस्से की बात कर रहे हैं। उसी प्रकार से मैं बोलूं कि eight by hundred, eight by hundred, eight by hundred का मतलब क्या हुआ, मतलब कि आप सौ हिस्से में से आठ हिस्से की बात कर रहे हैं। सौ हिस्से में से हंड्रेड पार्ट्स में से, यानी हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में से आप एट पार्ट्स की बात कर रहे हैं। तो इसी को हम लोग बोलेंगे हंड्रेड परसेंट, या फिर इसी को हम लोग एट परसेंट, या फिर इसी को हम लोग बोलेंगे एट हंड्रेड्स, इसी को हम लोग एट हंड्रेड्स भी बोल सकते हैं। फिर से आप एग्जांपल देखिए, जैसे मैं बोलूं कि थ्री परसेंट, थ्री परसेंट का मतलब क्या हुआ, थ्री परसेंट का मतलब ये हुआ कि आप हंड्रेड इक्वल पार्ट्स लिए हैं, हंड्रेड इक्वल पार्ट्स लिए हैं और हंड्रेड में से आप तीन पार्ट्स की बात कर रहे हैं, तो इसी का मतलब हुआ थ्री परसेंट। उसी प्रकार से मैं बोलूं सेवन परसेंट का मतलब क्या हुआ, तो सेवन परसेंट का मतलब ये हुआ कि आप हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में से, हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में से आप सेवन पार्ट्स की बात कर रहे हैं। उसी प्रकार से मैं बोलूँ fifty two percent, fifty two percent, fifty two percent का मतलब क्या हुआ, फिफ्टी टू परसेंट का मतलब ये हुआ कि आप हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में से, हंड्रेड इक्वल पार्ट में, पार्ट्स में से आप फिफ्टी टू पार्ट्स की बात कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको स्कूल में पेपर भी होता होगा तो आपका हंड्रेड नंबर का पेपर होता है। मान लीजिए कि आपका हंड्रेड नंबर का पेपर हुआ और आपका हंड्रेड में फोर्टी वन नंबर आया, फोर्टी वन मार्क्स आया, तो इसका मतलब आपका हंड्रेड में से कितना आया, फोर्टी वन आया है। तो यही जो जो फोर्टी वन है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Percentage में बोल देंगे, बोलेंगे फोर्टी वन परसेंट। मतलब Percentage का मतलब क्या होता है, सिंपल सा बात यह है कि आप हंड्रेड इक्वल पार्ट्स कर रहे हैं और उसमें से आप कितने पार्ट्स की बात कर रहे हैं। अगर मैं आप फाइव पार्ट्स की बात करें, हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में से फाइव पार्ट्स की बात करें तो इसका मतलब हुआ फाइव परसेंट। उसी प्रकार से अगर मैं सेवन परसेंट है, इसका मतलब ये हुआ कि आप सौ में से सेवन पार्ट्स की बात कर रहे हैं। और अगर मैं आपके स्कूल में पेपर हुआ और हंड्रेड मार्क्स का, उसमें फोर्टी वन मार्क्स ला दिए, इसका मतलब कि आप हंड्रेड में से हंड्रेड पार्ट्स में से फोर्टी वन पार्ट्स क्या कर लिए, सिक्योर कर लिए, यानी कि फोर्टी वन परसेंट। I hope कि आपको Percentage का मतलब समझ में आ गया होगा। चलिए अब Percentage पे ही बेस्ड आगे क्वेश्चंस बात करते हैं कि फ्रैक्शंस को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे, डेसिमल्स को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इन सब के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि किसी भी फ्रैक्शंस को अगर Percentage में कन्वर्ट करना होगा तो कैसे करेंगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके पास कोई फ्रैक्शन लिखा गया है seven by two twenty five, seven by twenty five या फ्रैक्शन लिखा गया है और इस फ्रैक्शंस को आपको Percentage में कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे। तो एक सिंपल सा रूल होता है क्या कि किसी भी फ्रैक्शन को अगर हम Percentage में कन्वर्ट करना है तो आप सिंपली यह जो फ्रैक्शन दिया गया है, ये जो फ्रैक्शन दिया गया है, इस फ्रैक्शन में आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करिए। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या कर देंगे आप, बाहर ऐसे Percentage का साइन लगा देंगे। अब देखिए अब यहाँ से फ्रैक्शंस का मल्टीप्लिकेशन वाला रूल फॉलो करेंगे। ये 25 से कर रहे, कट रहा है 100 कितनी टाइम्स में, फोर टाइम्स में। उसके बाद से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, और बाहर किसका साइन है, Percentage का, तो आप Percentage का साइन ऐसे लगा देंगे।
आई होप कि आप समझ गए होंगे। उसी प्रकार से मैं बोलूँ कि थर्टी थ्री बाई हंड्रेड को, थर्टी थ्री बाई हंड्रेड को इस फ्रैक्शन को आपको Percentage में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे? तो Percentage में कन्वर्ट करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और Percentage का साइन लगा देंगे। अब यहाँ से फ्रैक्शन वाला रूल फॉलो करिए। देखिए हंड्रेड से हंड्रेड कट रहा है, अब कितना बच गया थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री लिखिए यहाँ पे और इसके साथ ही Percentage वाला साइन यहाँ पे ऐसे लगा देंगे। आई होप कि आप समझ गए होंगे। फिर एक और एग्जांपल देखिए समझ लेते हैं। अगर मैंने लिखा है four hundred twenty five, four hundred twenty five fraction में इसको Percentage में कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे? तो किसी भी फ्रैक्शंस को Percentage में कन्वर्ट करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करिए और Percentage का साइन यहाँ पे लगा दीजिए। अब यहाँ से फ्रैक्शन वाली मल्टीप्लिकेशन का रूल फॉलो करिए। देखिए ट्वेंटी फाइव से यह हंड्रेड कितने टाइम्स में कट रहा है, फोर टाइम्स में। फोर को फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, और उसके बाद ये Percentage वाली साइन यहाँ पे लगा दीजिए। आई होप कि आप समझ गए होंगे कि किसी भी फ्रैक्शंस को Percentage में कैसे कन्वर्ट करते हैं। चलिए आप नेक्स्ट स्टेप के बारे में बात करते हैं। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं कि किसी Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा तो फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे। पीछे हम क्या पढ़े हैं, फ्रैक्शंस को Percentage में कन्वर्ट करना। अब यहाँ पे पढ़ेंगे Percentage को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो किसी भी फ्रैक्शन को अगर Percentage में किसी भी Percentage को अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना हो तो आप सिंपली क्या करिए कि वो जो नंबर लिखा गया है इसमें क्या करिए, आप हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए, हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। जैसे ही आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे Percentage का साइन हटा दीजिए। Percentage को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए सिंपली आप Percentage वाला साइन हटाइए और उसके जगह पर क्या करें, हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड करने के बाद क्या करें, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लीजिए। देखिए फाइव से फाइव सेवन जा और ये फाइव से ट्वेंटी टाइम्स में, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी। तो थर्टी फाइव परसेंट को क्या लिख सकते हैं, सेवन बाई ट्वेंटी। फिर उसी प्रकार से इसको Percentage को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो सिंपली आप Percentage साइन हटा दीजिए। यहाँ से जो फिफ्टी सिक्स परसेंट है यहाँ से Percentage साइन हटाइए और उसके जगह पे क्या करेंगे आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ से क्या करिए आप मल्टीप्लाई सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर लीजिए। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ से फोर से ये कट रहा है, फोर वन जा फोर और ये फोर फोर जा सिक्सटीन और फिर से ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में। सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद यह जो आपका फ्रैक्शन आ रहा है यही Percentage का फ्रैक्शन में कन्वर्जन है। फिर उसी प्रकार से इसको करना है तो कैसे करेंगे, तो आप Percentage सिर्फ हटा दीजिए, यहाँ से वन हंड्रेड फोर्टी से Percentage हटा दीजिए और उसके जगह पे आप हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। देखिए वन जीरो से वन जीरो और फिर ये टू से टू सेवन जा और ये टू से टू फाइव जा। सिंपलेस्ट फॉर्म से कितना आ रहा है, सेवन बाई फाइव। तो किसी भी Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना हो तो सिंपली आप Percentage को हटाइए, हटा दीजिए वहां से साइन को और सिंपली क्या करिए उसके जगह पे हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। तो वह जो फ्रैक्शन आएगा उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दीजिए और वही क्या होगा, Percentage से फ्रैक्शन में कन्वर्जन होगा। आई होप कि आप Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट आगे वाला स्टेप बात करते हैं। चलिए बात करते हैं किसी रेशियो को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो आप जानते हैं कि 14 रेशियो 25 को हम लोग फ्रैक्शन में क्या लिख सकते हैं, इसको फ्रैक्शन में लिख सकते हैं 14 बाई ट्वेंटी।
फाइव। रेशियो के जगह पे हम लोग फ्रैक्शन लगा सकते हैं, जैसे कि आप हम फ्रैक्शन में पढ़ चुके हैं, रेशियो में पढ़े हैं कि रेशियो के जगह पे हम लोग फ्रैक्शन लगा सकते हैं। फोर्टीन रेशियो ट्वेंटी फाइव को फोर्टीन बाई ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं। तो एक बार आप रेशियो को जब फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लिए तो फ्रैक्शन को Percentage में करना अभी आपने सीखा। क्या करेंगे आप इसको सिंपली यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और Percentage साइन क्या कर देंगे, पुट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे फ्रैक्शन वाली रूल आप अप्लाई करिए। 25 से 100 कितनी टाइम्स में कटेगा, फोर टाइम्स में, और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख दीजिए, कितना हो जाएगा, 56 परसेंट। फिर उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए एट रेशियो फाइव को कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो सबसे पहले एट रेशियो फाइव को आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए, तो एट रेशियो फाइव को आप एट बाई फाइव फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद जब फ्रैक्शन में हो गया तो Percentage में बदलने के लिए क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और Percentage का साइन पुट कर देंगे। अब यहाँ से फ्रैक्शन का रूल अप्लाई करिए, फाइव से फाइव वन जब फाइव और ये ट्वेंटी टाइम्स में, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये वो हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी और Percentage का साइन यहाँ पे पुट कर देंगे। आई होप कि आप ये भी समझ गए होंगे कि रेशियो को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे। इसी का अपोजिट अगर मैं आपको Percentage दिया हो, जैसे कि आपको Percentage में दे दिया है seventy five percent, seventy five percent और इसको रेशियो में कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे। देखिए तो सबसे पहले तो आप इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए, सेवेंटी फाइव परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। तो फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, Percentage हटाइए और हंड्रेड से डिवाइड कर दिए। तो यहाँ से Percentage हटाइए और हंड्रेड से क्या करिए, यहाँ से डिवाइड कर दीजिए। परसेंट फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख लीजिए। देखिए ये ट्वेंटी फाइव से कटेगा थ्री टाइम्स में और ये ट्वेंटी फाइव से कटेगा फोर टाइम्स में, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई फोर। अब इसी को अगर रेशियो में कन्वर्ट करना है, सिंपली आप यहाँ से फ्रैक्शन हटा दीजिए और फ्रैक्शन की जगह पे रेशियो लिख दीजिए, तो ये फ्रैक्शन से रेशियो में कन्वर्ट हो जाएगा। आई होप कि आप ये भी समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट स्टेप के बारे में बात करते हैं। चलिए अब बात करते हैं Percentage को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे Percentage में दिया है तो इसको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले तो आप इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, Percentage हटाइए, हंड्रेड से डिवाइड करिए। तो यहाँ से थर्टी सिक्स परसेंट में से Percentage का साइन हटाइए और हंड्रेड से डिवाइड करिए। हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद क्या करेंगे आप, यहाँ पे देखिए अगर मैं दो जीरो नीचे यहाँ पे अगर मैं वन पे दो जीरो लगाकर डिवाइड करते हूँ तो डेसिमल क्या होता है, दो लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, दो डिजिट लेफ्ट साइड में डेसिमल आ जाएगा। तो यहाँ पे थर्टी सिक्स लिखा है और यहाँ से दो डिजिट काउंट करिए, वन टू, और इसके बाद यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। तो 36 Percentage का डेसिमल क्या हो जाएगा, 0.36। उसी प्रकार से यहाँ पे 54 Percentage को कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले आप इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। फ्रैक्शन में कैसे करेंगे, तो Percentage हटाइए और वहां से 100 का साइन 100 से डिवाइड कर दीजिए। अब जब भी हम लोग 100 से डिवाइड करते हैं, अगर नीचे दो जीरो होता है तो, तो जो यहाँ पे डेसिमल होता है, यहाँ पे जो डेसिमल होता है यह दो डिजिट लेफ्ट साइड में आ जाएगा। लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, 54 है, क्या है, 54 है। यहाँ पे डेसिमल कहाँ पे, यहाँ पे, तो दो डिजिट लेफ्ट साइड में आएगा। तो यहाँ पे एक डिजिट और दूसरी डिजिट बनाने के लिए यहाँ पे जीरो लगा दीजिए।
अब डेसिमल कहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.054। तो 5.4% कितना हो जाएगा, 0.054। फिर उसी प्रकार से देखिए इसको कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले इसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। तो फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.25 Percentage के साइन के जगह पे 100 से डिवाइड। तो जब भी हम लोग अगर नीचे दो जीरो लगाकर डिवाइड करते हैं तो ये जो डेसिमल होता है ये लेफ्ट साइड में दो डिजिट लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। तो 25 तो यहाँ पे पहले से था ही, अब यहाँ से डेसिमल दो डिजिट शिफ्ट होगा तो यहाँ पे एक और दूसरा डिजिट बनाने के लिए हम दो जीरो यहाँ पे लगा देंगे और डेसिमल कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो 0.25% कितना हो जाएगा, 0.0025 हो जाएगा। आई होप कि आप डेसिमल में भी कन्वर्ट करना समझ गए होंगे। Percentage को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो आप उसको पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद आप 100 का डिविजिबिलिटी रूल जानते हैं कि फ्रैक्शन में कैसे, डेसिमल में कैसे हम लोग क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। तो अगर मैं दो जीरो है तो जो डेसिमल होगा वह टू डिजिट लेफ्ट साइड में शिफ्ट होता है। तो वैसे आप करेंगे ये भी हो जाएगा। आई होप कि आप ये समझ गए होंगे। चलिए अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप के बारे में। तो देखिए अभी हमने क्या बात किया था, अभी हमने बात किया था कि Percentage को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, समझ गए हो। अब आप बात करेंगे कि डेसिमल्स को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो आपको किसी भी डेसिमल को अगर Percentage में कन्वर्ट करना हो तो सिंपली आप उसको क्या करेंगे, वो आपको जो डेसिमल दिया गया है वो डेसिमल में आप क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद वहाँ पे Percentage का साइन पुट कर दीजिए, Percentage का साइन लगा दीजिए। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एट्टी, एट्टी और ये हो जाएगा परसेंट, Percentage का साइन लगा दीजिए। तो किसी भी डेसिमल को Percentage में कन्वर्ट करने के लिए आप सिंपली उस डेसिमल में 100 से मल्टीप्लाई करिए। जैसे यहाँ पे आपको यह जो डेसिमल दिया गया है इसमें आप 100 से मल्टीप्लाई करिए, 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद आप यहाँ पे Percentage साइन पुट कर दीजिए। तो 0.36 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 36, Percentage का साइन पुट कर दीजिए। फिर उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो यहाँ पे भी सेम रूल, आपको जो है डेसिमल दिया गया है इस डेसिमल को डेसिमल को क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे आप Percentage साइन पुट कर दीजिए। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 4%। आई होप कि आप ये भी समझ गए होंगे कि डेसिमल्स को Percentage में कैसे कन्वर्ट करेंगे। सिंपली 100 से मल्टीप्लाई करिए और Percentage का साइन लगा दीजिए। चलिए अब आगे नेक्स्ट स्टेप में बात करते हैं ऑफ वाले क्वेश्चंस में, Percentage में ऑफ वाला जो क्वेश्चंस आता है उसको कैसे करेंगे। चलिए बात करते हैं कि यहाँ पे ऑफ वाले क्वेश्चंस कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पे दिया है 8% ऑफ 125, तो 8% को पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। तो 8% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा eight by hundred, eight by hundred. उसके बाद ऑफ, ऑफ का मतलब क्या होता है, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई।
one hundred twenty five. One hundred twenty five से क्या करिए, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब मल्टीप्लिकेशन वाला रूल अप्लाई करिए। देखिए 25 से ये कट रहा है 4 टाइम्स में और ये 25 से कट रहा है कितनी टाइम्स में, 5 टाइम्स में। अब देखिए 4 से कट रहा है 8 2 टाइम्स में, कितना हुआ, 10 आया। तो एट पर एट परसेंट ऑफ 125 कितना होगा, 10। उसी प्रकार से अगर मैं दिया है 0.25% ऑफ 16, इसका मतलब क्या हुआ, तो सबसे पहले जो Percentage वाली वैल्यू दिया है इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा 0.25 बाई हंड्रेड, कितना हो जाएगा 0.25 बाई हंड्रेड। ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, 16 से कर दीजिए यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, 4 से ये कटेगा कितनी टाइम्स में, 25 टाइम्स में, और ये कितनी टाइम्स में कटेगा, 4 टाइम्स में। अब यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.25 इंटू फोर बाई कितना हो जाएगा, 25। अब देखिए फिर से यहाँ पे भी 25 से कट रहा है, ये भी 25 से कट रहा है, ये कितनी टाइम्स में कट रहा है, ये 1 टाइम्स में कट रहा है, ये कितने टाइम्स में कट रहा है, तो ये कटेगा आपका 0.01 टाइम्स में कटेगा। तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 4 0, ये कितना हो जाएगा 0.04। तो 0.25% ऑफ 16 का मतलब क्या हुआ, 0.04। तो जब भी आप वर्ड प्रॉब्लम बेस्ड, अ, करेंगे, Percentage पे बेस्ड वर्ड प्रॉब्लम्स, तो आपको इसका ध्यान रखना होगा। उसमें क्या आएगा, ऑफ वाला क्वेश्चंस आएंगे, तो आप Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए और ऑफ की जगह पे मल्टीप्लाई करके आप कर लेंगे। I hope कि आप ये भी समझ गए होंगे। चलिए अब बात करते हैं Percentage पे बेस्ड वर्ड प्रॉब्लम्स के बारे में। यहाँ पे दिया है कि survey of 40 children showed that 25% liked playing football, यानी कि एक सर्वे किया गया है 40 लड़कों में, और 40 लड़कों में यह पाया गया कि 25% लड़कों को क्रिकेट, फुटबॉल खेलना पसंद है। अब आगे बोल रहा है कि how many children liked playing football, तो कितने लड़कों को फुटबॉल खेलना पसंद है। क्वेश्चन में दिया है कि टोटल 40 लड़के में से 25 लड़कों को क्या है, फुटबॉल खेलना पस-, पसंद है। Percentage में बता रहा है कि 25% लड़कों को। अब यहाँ पे नंबर में पूछ रहा है कि कितने लड़कों को, अ, क्रिकेट खेलना पसंद है। और क्या क्वेश्चन में बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि 25%, 25% ऑफ 40, यानी कि 40 का 25% लड़कों को क्या है, अ, फुटबॉल खेलना पसंद है। तो 25% को हटाएंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा फ्रैक्शन में हो जाएगा, और यहाँ पे ऑफ की जगह पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई और 40। तो जब भी आपको दे कि किसका कितना परसेंट, तो यहाँ पे 25% ऑफ 40, यानी कि 40 का 25%, 40 का 25%। तो अभी ऑफ वाला क्वेश्चन करना बताया था, इसको आपको उस तरह से क्या करेंगे, आपको इसको हैंडल कर देंगे। फिर 25 से 1 टाइम्स में, ये 4 टाइम्स में, और ये 4 से कितनी टाइम्स में, 10 टाइम्स में, तो कितना हो गया 10, यानी कि 25% ऑफ 40, 40 का 25% का मतलब कितना हुआ, 10 हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि 40 में से 10 लड़कों को फुटबॉल खेलना पसंद है। I hope कि आपको यह Percentage वाला क्लास अच्छा लगा होगा।
अगर मैं आपको Percentage का क्लास आज का अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को Like ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। धन्यवाद।